Welcome to INEXT exam. आज है 31 अक्टूबर 2022 और 31 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में global media and information literacy week कब तक मनाया गया है? तो global media and information literacy week ये 24 अक्टूबर को शुरू हुआ था और अभी 23 अक्टूबर तक मनाया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। मीडिया और सूचना साक्षरता के महत्व को उजागर करने के लिए यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये global media and information literacy week मनाया गया। तो ध्यान रखना, ये 24 अक्टूबर को शुरू हुआ था और 31 अक्टूबर तक मनाया गया है। अच्छा, अक्टूबर में अभी तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिख दिए हैं। आप वीडियो को पॉज करिए और अक्टूबर के सारे इंपॉर्टेंट डे बिल्कुल सीक्वेंस में रिवाइज करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने Delhi university celebrating 100 glorious years नामक पुस्तक लिखी है? तो Delhi university celebrating 100 glorious years ये बुक लिखी है हरदीप सिंह पुरी ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, हरदीप सिंह पुरी ये हमारे केंद्रीय मंत्री हैं और इन्होंने ये बुक लिखी है। अच्छा, अभी डॉक्टर बिमल जालान ने from dependence to self reliance ये पुस्तक लिखी। साहिल सेठ ने अपनी पुस्तक अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी का विमोचन किया। Akshay Shah and Stephen Alter ने नई पुस्तक द कार्बेट पेपर्स का संकलन और संपादन किया।
शशि थरूर ने एक नई किताब अंबेडकर अ लाइफ लिखी है। अच्छा, सोजर्ड मारिन ने एक नई किताब बिल पावर लिखी। और अभी Indian banking in retrospects 75 years of independence नामक पुस्तक आशुतोष राराविकर ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश आतंकवाद विरोध के लिए संयुक्त राष्ट्र ट्रस्ट फंड में पाँच लाख डॉलर का योगदान करेगा? तो अभी अपना देश भारत आतंकवाद विरोध के लिए संयुक्त राष्ट्र ट्रस्ट फंड में पाँच लाख डॉलर का योगदान करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी Pakistan F A T F की ग्रे लिस्ट से बाहर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन साइकिल से बीस हजार किलोमीटर की यात्रा करके सभी राज्यों का भ्रमण करेंगी? तो एक राष्ट्रीय एथलीट और पर्वतारोही हैं आशा राजूबाई मालवी। ये अभी एक नवंबर से यानी कि मध्य प्रदेश के स्थापना दिवस पर ये बीस हजार किलोमीटर की यात्रा शुरू करेंगी और पूरे देश के सभी राज्यों का भ्रमण करेंगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये ऐसा करेंगी क्यों? तो मध्य प्रदेश के पर्यटन गंतव्यों का प्रचार करने के लिए ये बीस हजार किलोमीटर की यात्रा करके सभी राज्यों का भ्रमण करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने छह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में बीआरओ की 75 परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह। इन्होंने अभी छह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में बीआरओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की 75 परियोजनाओं का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब बीआरओ यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1960 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? राजीव चौधरी। कौन है? राजीव चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नासा ने ड्रैगन फ्लाई प्रोजेक्ट को किस ग्रह पर खोज करने के लिए लॉन्च किया है? तो अभी नासा ने ये ड्रैगन फ्लाई प्रोजेक्ट लॉन्च किया और ये शनि ग्रह पर खोज करने के लिए लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और नासा के एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Bill Nelson. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चुनाव आयोग कहाँ दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो अभी चुनाव आयोग नई दिल्ली में दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, चुनाव आयोग, इसकी स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इस प्रेजेंट टाइम पे हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? राजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा नए आईआईएफटी परिसर का उद्घाटन किया है? तो हमारी वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण, इन्होंने अभी नए आईआईएफटी परिसर का उद्घाटन आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, आईआईएफटी यानी कि Indian Institute of Foreign Trade, अब ये उद्घाटन आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में किया गया है। तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। अभी तीसरा विश्व कुचिपुड़ी नाट्योत्सव आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में शुरू हुआ है। भारतीय नौसेना ने आंध्र प्रदेश में अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया। औद्योगिक निवेश आकर्षित करने वाले राज्यों की सूची में आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में महात्मा गांधी की 23 फीट ऊंची भित्ति प्रतिमा का अनावरण विश्वभूषण हरिचंद्रन ने किया। अच्छा, आंध्र प्रदेश में कोलेरू लेक है, पुलिकट लेक है, पापीकोंडा नेशनल पार्क है और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मालाबार गोल्ड्स ने व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते के तहत किस देश से 25 किलोग्राम सोने का आयात किया है? तो अभी मालाबार गोल्ड्स ने व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते के तहत यूएई से 25 किलोग्राम सोने का आयात किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब यूएई तो ये है मैप में यूएई। यूएई की कैपिटल क्या है? अबू धाबी। यूएई की करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। और यूएई के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान। कौन है? मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने एवियन इन्फ्लुएंजा के प्रकोप की जांच के लिए कहां टीम भेजी है? तो एवियन इन्फ्लुएंजा इसके प्रकोप की जांच के लिए सरकार ने केरल में टीम भेजी है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब केरल तो ये है मैप में केरल। केरल की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन। और केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। अच्छा, आरिफ मोहम्मद खान ने ही अभी केरल में वन स्कूल वन आईएएस योजना शुरू की थी। केरल के मुख्यमंत्री ने बच्चों के खिलाफ साइबर अपराधों को रोकने के लिए मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। केरल सरकार ने महिलाओं के अनुकूल पर्यटन परियोजना शुरू की है।
केरल की पुल्लमपारा पंचायत देश की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत बनी। अच्छा, एचडीएफसी बैंक ने कोझिकोड में केवल महिला कर्मचारियों द्वारा संचालित ब्रांच खोली है। केरल में अनाईमुड़ी सोलह नेशनल पार्क है, मत्तिकेट्टम सोलह नेशनल पार्क है, पम्बड़म सोलह नेशनल पार्क है और साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। केरल में शांत घाटी है और पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने बादशाह मसाले की इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल की है? तो अभी डाबर ने बादशाह मसाले की इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी हासिल की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, डाबर। डाबर की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ चौरासी में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? गाजियाबाद में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? मोहित मल्होत्रा। कौन है? मोहित मल्होत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी सेल ने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब सेल यानी कि steel authority of India limited, इसकी स्थापना कब हुई? 1973 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसकी प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? सोमा मोंडल। कौन है? सोमा मोंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ भगवान शिव की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो अभी राजस्थान के राजसमंद जिले में नाथ द्वार में भगवान शिव की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। इस प्रतिमा की ऊंचाई है तीन सौ उनहत्तर फीट, 369 फीट ऊंची। ये दुनिया की सबसे ऊंची भगवान शिव की प्रतिमा है और इसका अनावरण राजस्थान के राजसमंद जिले के नाथ द्वार में किया गया। अब राजस्थान तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी आईपीएस अधिकारी उमेश मिश्रा को राजस्थान का नया डीजीपी बनाया गया है। पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन जयपुर में हुआ। जस्टिस पंकज मित्तल राजस्थान हाईकोर्ट के 40वें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। अडानी ग्रीन्स ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में शुरू किया है और राजस्थान में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ हुआ। राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव कान्हा पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन विश्व बैडमिंटन जूनियर चैंपियनशिप 2022 के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय बने हैं?
तो अभी विश्व बैडमिंटन जूनियर चैंपियनशिप 2022 के फाइनल में पहुँचने वाले दूसरे भारतीय बने हैं शंकर सुब्रमण्यम। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब बात बैडमिंटन की है तो अभी 2022 मलेशिया ओपन पुरुष एकल खिताब विक्टर एक्सेलसन ने जीता और 2022 मलेशिया ओपन पुरुष युगल खिताब ताकुरो होकी और युगो कोबायाशी ने जीता। तो ये क्वेश्चन बैडमिंटन से रिलेटेड अभी दोनों इंपॉर्टेंट हैं, मलेशिया ओपन पुरुष एकल खिताब और मलेशिया ओपन युगल खिताब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किस केमिकल कंपाउंड के उपयोग को प्रतिबंधित किया है? तो अभी ग्लाइफोसेट के उपयोग को भारत सरकार ने प्रतिबंधित कर दिया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। चौड़ी पत्ती वाले पौधों और घास को मारने के लिए ग्लाइफोसेट का उपयोग किया जाता था, लेकिन अब भारत सरकार ने इसके उपयोग को प्रतिबंधित कर दिया है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य किया है? तो अभी हरियाणा सरकार ने पालतू कुत्तों का पंजीकरण अनिवार्य किया, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश भारत का सातवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.